नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास oneplus का कोई सा भी फ़ोन है, टेन आर है, टेन टी है, तो यहाँ पे आप hotspot का qr code kaise share कर सकते हैं और उसका password kaise change कर सकते हैं, तो फुल सेटिंग आपको बताने वाली हूँ। तो इसके लिए आप यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे कनेक्शन एंड शेयरिंग पे क्लिक करेंगे। पर्सनल hotspot है, आप इस पर क्लिक करके इसे ऑन कर देंगे। अब ऑन करने के साथ ही यहाँ पे qr code आ जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका qr code दिख जाएगा। और यहाँ पे ना आप किसी और फ़ोन में इसको स्कैन करके कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे स्कैन कर लेती हूँ और यहाँ पे oneplus ten R connected हो चुका है। तो इस टाइप से आप अपना hotspot शेयर कर सकते हैं qr code की मदद से। और बाकी रही बात password की, तो अगर किसी आपको password चेंज करना है तो यहाँ पे hotspot सेटिंग में जाके आप इसका नेम चेंज कर सकते हैं, सिक्योरिटी चेंज कर सकते हैं। अगर कोई गेमिंग डिवाइस कनेक्ट कर रहे हैं, कनेक्ट नहीं हो पा रहा, तो यहाँ पे आप चेंज करके जिसमें कनेक्ट हो जाए उसको आप सेट कर लीजिए। बाकी यहाँ पे password आ जाता है, तो यहाँ पे password चेंज कर सकते हैं। एपी बैंड में आप फाइव गीगाहर्ट्ज़ बैंड कर देंगे नेटवर्क इसकी स्पीड के लिए, और यहाँ पे ये ऑन रखेंगे और वाईफाई सिक्स hotspot ऑन कर देंगे फास्टर कनेक्शन के लिए। और अगर आपका फ़ोन फाइव जी है, कोई और फ़ोन जिसमें फाइव जी नेटवर्क या फिर वाईफाई सिक्स सपोर्ट करता है, तो उसमें आपको वाईफाई सिक्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ओ सॉरी, इतना करने के बाद आपको यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक करना था। यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपका password भी चेंज हो जाएगा और जो भी आ, सेटिंग थी वो सारी चेंज हो जाएगी जो आप करेंगे। कनेक्शन मैनेजमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर कोई डिवाइस कनेक्ट नहीं हो पा रहा है तो यहाँ पे ब्लैक लिस्ट में चेक कर लेंगे। अगर उसका नंबर ब्लैक लिस्ट है तो वो कनेक्ट नहीं हो पाएगा, आप रिमूव कर लेंगे। और यहाँ पे मैक्सिमम अलाउ कनेक्शन, कितने लोगों को आप अलाउ करना चाहते हैं hotspot के लिए, तो यहाँ पे मैंने टू परसेंट कर दिया है। डेटा रिस्ट्रिक्शन में यहाँ पे आप लिमिट लगा सकते हैं कि आप पाँच सौ एम बी से ज़्यादा शेयर ना करें hotspot में, तो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग कर लेंगे। अनरिस्ट्रिक्टेड पे क्या होता है कि अनलिमिटेड डेटा वो यूज़ कर सकता है। इसके बाद बैक कर लेंगे और ये ऑप्शन ऑन रहने देंगे ताकि ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ हो जाए अगर कोई डिवाइस कनेक्टेड नहीं है तो। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।